नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सौ से ज़्यादा महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्नों को। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बहुत से क्वेश्चन दोस्तों इसमें ऐसे होंगे जो आपने पहले पढ़े होंगे, तो रिवीजन के लिए दोस्तों काफ़ी अच्छा है। बाकी आप बुक से भी दोस्तों पढ़ते रहिए, कौन-कौन सी बुकें पढ़नी है ये मैंने दोस्तों आपको पहले बताया हुआ है। बाकी फिजिकल भी दोस्तों आपको लगातार करते रहना है। अब दोस्तों आज इसे जो पहली बार देख रहे हैं या जो पहले से हैं, आज के बाद दोस्तों आपको ना ही किसी दिन पढ़ाई में हर्जा करना है, ना ही दोस्तों फिजिकल में आपको माना अगर कोई दिक्कत है, कुछ तरह की तकलीफ है, तभी दोस्तों आप फिजिकल ना करें। अगर ना दोस्तों पढ़ाई भी आप बिल्कुल मत छोड़िएगा और फिजिकल भी साथ साथ दोस्तों करते रहेगा। अगर माना कुछ और दिक्कत हो जाती है, कोई बारिश है या कुछ भी हो जाता है, तो घर में आप कुछ एक्सरसाइज या कुछ तरह का मतलब जरूर से दोस्तों आपको एक दिन दो दिन नहीं भी का तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन दोस्तों आपको एक हफ्ते का गैप इतना कुछ भी ना ही पढ़ाई छोड़नी है ना ही फिजिकल छोड़ना है, तो बहुत नुकसान करेगा वो। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। वन लाइनर रूप में दोस्तों हम यहाँ से प्रश्नों को देखेंगे बी एस नेगी की बुक से, इससे पहले भी हमने देखा था। तो उत्तराखंड एक परिदृश्य, 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 पहाड़ी जिलों को मिलाकर उत्तरांचल राज्य बना दिया गया। पहला प्रश्न दोस्तों बनेगा, बाकी 13 जिलों ये दोस्तों पहले तक आता था, अब नहीं आएगा। बाकी 13 जिलों के दोस्तों आपको नाम सभी को पता होंगे, कौन सा कुमाऊं मंडल में, कौन सा गढ़वाल मंडल में, ये आपने बचपन से पढ़ा है। क्षेत्रफल ये आपको जरूर से कुछ कुछ टॉप जिलों का और जो आखिरी के टॉप हैं उनके जिलों का वो भी आपको याद रखना है। 9 नवंबर को दोस्तों उत्तराखंड राज्य गठन हुआ देश के 27वें राज्य के रूप में। ये भी दोस्तों कई बार एग्जाम प्रश्न बन चुका है। और ये दोस्तों उत्तरांचल है, पहले उत्तरांचल ही था, और उत्तरांचल को दोस्तों उत्तराखंड कब किया गया ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। हालांकि बिल्कुल आसान प्रश्न है। उत्तरांचल दोस्तों इसको उत्तराखंड नाम कब से रखा गया, कब से दोस्तों किया गया, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। बिल्कुल आसान प्रश्न है। अगला प्रश्न है 2004 में राज्य को बेस्ट टूरिज्म बोर्ड के लिए एक्सप्रेस गैलीलियो पुरस्कार मिला। अब दोस्तों यही प्रश्न बन जाएगा कि राज्य को कब बेस्ट टूरिज्म बोर्ड के लिए एक्सप्रेस गैलीलियो पुरस्कार से सम्मानित किया गया या मिला, तो ये दोस्तों कब मिला, तो 2004 में। इसी का दोस्तों यहाँ पर प्रश्न बन जाएगा। देखिए मैं आपके सामने यहीं पर प्रश्न बना रहा हूँ। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा में अग्रणी रहने पर राष्ट्रपति पुरस्कार उत्तराखंड को कब दिया गया? दोस्तों 2007 में। ये प्रश्न बनेगा, ये वन लाइनर रूप में है। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पीडीएफ दोस्तों आपको मिल जाएगी। अगला प्रश्न है, सौतियों बांट प्रथा पत्नियों की संख्या के अनुसार जमीनों की बांट होती थी। ये प्रश्न जबरदस्त है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जेठुआ प्रथा में बड़े बेटे को थोड़ा ज्यादा जमीन दी जाती थी। बाकी दोस्तों आपने गांव में ये सब देखा ही होगा, ये जब जमीन का ऐसा होता है तो ये आपने खैर देखा ही होगा, भली बात है आप परिचित होंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में दो मंडल हैं। उत्तराखंड राज्य में दोस्तों दो मंडल हैं और पहले दोस्तों तीन मंडल बनाने की सिफारिश की गई थी और फिलहाल दोस्तों दो मंडल हैं।
तो गढ़वाल मंडल व कुमाऊं मंडल। बाकी दोस्तों तीसरा मंडल बन भी गया था टीएसआर जब मुख्यमंत्री थे दोस्तों उस समय। फिर आप सभी को बताया कि अब जैसे अल्मोड़ा, बागेश्वर को भी गैरसैंण मंडल में ले लिया था, अब दोस्तों वो नहीं है, फिलहाल दो ही हैं। कुमाऊं मंडल का गठन दोस्तों कब हुआ? तो अठारह सौ चौवन में हुआ। कुमाऊं मंडल का गठन अठारह सौ चौवन में हुआ और मुख्यालय दोस्तों कहाँ है? नैनीताल में है। नैनीताल में है। अभी दोस्तों एक कनिष्ठ का किसी पेपर में अठारह सौ छप्पन या कितना उसमें दिया हुआ था, बाकी आंसर की जब रिजल्ट आएगा उसके साथ ही जो संशोधित आंसर की आती है तब दोस्तों आंसर की जो उत्तर रहेगा उसमें ऑब्जेक्शन हालाँकि लगाया हुआ है, तो देखना होगा पता नहीं कौन सा अठारह सौ छप्पन या कुछ इस तरह का उत्तर था उसमें, कोई अठारह सौ सत्तावन था कुछ था, वो दोस्तों बाद में करेंगे। लेकिन ये अभी यहाँ पर सिंपल इतना याद रखिए कि कुमाऊं मंडल का गठन दोस्तों अठारह सौ चौवन में हुआ था, वो जब आएगा दोस्तों तब मैं आपको फिर से बता दूंगा। गढ़वाल मंडल का गठन दोस्तों उन्नीस सौ उनसत्तर में हुआ था और मुख्यालय इसका पौड़ी में है। कई अभ्यर्थियों को लगता है कि देहरादून में नहीं दोस्तों, गढ़वाल मंडल का मुख्यालय पौड़ी में है, देहरादून में नहीं है, ये याद रखिएगा। ये पौड़ी यहाँ पर लिखा हुआ है। अगला प्रश्न है गढ़वाल मंडल के सात जिले। दोस्तों बिल्कुल बेसिक बेसिक हम देखने वाले हैं, अभी कुछ अच्छे प्रश्न भी आ रहे हैं। गढ़वाल मंडल के सात जिले हैं। अब दोस्तों मैप से देखेंगे अगली वीडियो में पूरा किसके साथ सीमा लगती है, नहीं लगती है, कितने आंतरिक जिले सभी। तो गढ़वाल के सात जिले दोस्तों उत्तरकाशी, टिहरी, पौड़ी, चमोली, देहरादून, हरिद्वार और रुद्रप्रयाग, तो ये हैं। बाकी दो बजे दोस्तों कुमाऊं के हैं। कुमाऊं मंडल के नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, चंपावत, उधम सिंह नगर और बागेश्वर। अगला दोस्तों बनेगा ये दोस्तों ये प्रश्न, राज्य का क्षेत्रफल कितना है? पिछली बार दोस्तों एसआई के 2015 वाले पेपर में ये पूछा गया था, उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है करके। दोस्तों ये हो जाएगा तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर। बिल्कुल आसान प्रश्न है। अगला है राज्य में कुल वन क्षेत्रफल है। दोस्तों ये अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर, लगभग लगभग इतना ही है। इस बार भी जो नई रिपोर्ट आई हुई है इसमें भी लगभग लगभग इतना ही है। अगला प्रश्न है राज्य का पहला विधानसभा भवन कहाँ स्थित है? दोस्तों ये है देहरादून में स्थित है। और दूसरा विधानसभा भवन दोस्तों ये भराणी शहर गैंडशहर में है, ये भी दोस्तों आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है उत्तराखंड राज्य का, उत्तराखंड पहला राज्य है, देश का वह पहला राज्य जिसने अपनी विधानसभा वेबसाइट बनाई। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और इसके अलावा कुछ भी दोस्तों केरल, कुछ भी दोस्तों इस तरह से ऑप्शन रह सकते हैं। तो आपको याद रखना है उत्तराखंड हमारा पहला राज्य दोस्तों जिसने अपनी विधानसभा वेबसाइट बनाई थी चार मई 2001 को। बिल्कुल दोस्तों आपको याद रखना है चार मई 2001 को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ये प्रश्न भी दोस्तों पूछा जा चुका है, राज्य का कुल क्षेत्रफल देश के कुल, राज्य का कुल क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का एक दशमलव छह नौ प्रतिशत दोस्तों ये भी आपको याद रखना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में स्थान दोस्तों ये कौन सा है? तो ये उन्नीसवां है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला, दोस्तों ये हो जाएगा पिथौरागढ़, क्योंकि दोस्तों चीन के साथ भी लगता है और नेपाल के साथ भी लगता है। अगला प्रश्न है सर्वाधिक जिलों की सीमाएं पौड़ी जिले से लगती है। ये प्रश्न दोस्तों सहायक सम, समाज कल्याण अधिकारी और भी कई सारे पेपरों में पूछा जा चुका है। तो सर्वाधिक सीमा रेखा वाला जिला दोस्तों जिसकी और जनपदों के साथ सीमा लगती है दोस्तों यह है पौड़ी। सात जिलों के साथ सीमा लगती है दोस्तों, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और गढ़वाल मंडल के किस जनपद के साथ पौड़ी की सीमा नहीं लगती दोस्तों? उत्तरकाशी के साथ, क्योंकि दोस्तों उत्तरकाशी ऊपर आ जाता है, टिहरी उत्तरकाशी आपने मैप में देखा होगा, टिहरी के इधर पर उत्तरकाशी उधर को ऊपर को, बाकी रुद्रप्रयाग फिर यहाँ बीच में आ जाता है। तो उत्तरकाशी के साथ दोस्तों सीमा नहीं लगती है पौड़ी की, और बाकी सारे जनपदों के साथ लगती है। इसके अलावा कुमाऊं के दोस्तों अल्मोड़ा, नैनीताल, तो इनके साथ दोस्तों सीमा लगती है पौड़ी की, याद रखना है। चमोली व अल्मोड़ा जनपद की सीमा दोस्तों छः छः जिलों के साथ लगती है। बाकी दोस्तों ये आप अच्छे से अभी फिलहाल मेरे पास मैप नहीं है, मैप लेकिन डाउनलोड तो किया है, लेकिन अगले वीडियो में देखेंगे पूरी सीमा किसके साथ लगती है, किसी स्पेशल जो सीमा रेखा पर ही रहेगा। बाकी गठन कब हुआ अगले वीडियो में देखेंगे कभी। अगला प्रश्न है राज्य के आंतरिक जिले टिहरी, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर, अल्मोड़ा, ये चार जिले दोस्तों, दो गढ़वाल मंडल में, दो कुमाऊं में, याद कर लीजिए अभी वरना मैप में होता तो और अच्छे से रहता। अगला प्रश्न है जनसंख्या की दृष्टि से देश के कुल राज्यों में राज्य का स्थान है दोस्तों कौन सा स्थान है? बीसवां है। अगला प्रश्न है राज्य की दशकीय वृद्धि दर तो अठारह दशमलव आठ अस्सी दोस्तों ये इतना प्रतिशत ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है दशकीय वृद्धि दर के मामले में उत्तराखंड का स्थान दोस्तों कौन सा है? तो सत्रहवां है। अभी तक हो सकता है दोस्तों तब तक आपके जब पेपर हो तब तक जो नई जनगणना है दोस्तों वो भी 2021 वाली उसकी दोस्तों रिपोर्ट आ जाएगी, तो उसे भी आपको पढ़ना होगा। जैसी आएगी दोस्तों एक भी प्रश्न नहीं छोड़ेंगे जनगणना के, क्योंकि दोस्तों वहां से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। उत्तराखंड का जनघनत्व अभी के हिसाब से एक सौ नवासी प्रति वर्ग किलोमीटर ही याद रखिए। उत्तराखंड जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से देश का पच्चीसवां स्थान है दोस्तों, अभी तक प्रश्न आने में ही था, अभी कुछ समय पहले के पेपर तक। अगला प्रश्न है उत्तराखंड का लिंगानुपात नौ सौ तिरसठ प्रति एक हजार व्यक्ति है। नौ सौ तिरसठ दोस्तों लिंगानुपात है, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। लिंगानुपात की दृष्टि से राज्य का देश में स्थान तेरहवां है। अब दोस्तों इसका मतलब ये नहीं कि आपको जनगणना जो अभी पुरानी 2011 वाली वही आप बिल्कुल अभी छोड़ दें, तो ऐसा भी आपको नहीं करना है। जैसी वो वाली रिपोर्ट आएगी इक्कीस की तो उसे भी हम देख लेंगे। राज्य के तेरह जिलों में से सात जिलों का लिंगानुपात दोस्तों एक हजार से अधिक है। ये प्रश्न दोस्तों, ये जो प्रश्न है ना, ये दोनों प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये वाला भी है, वैसे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये अभी हाल फिलहाल के दोस्तों 2021 के पेपर में पूछे गए थे। राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में लिंगानुपात दोस्तों कितना है? एक हजार है। ग्रामीण क्षेत्रों का लिंगानुपात उत्तराखंड का दोस्तों कितना है? तो एक हजार है। शहरी क्षेत्रों का लिंगानुपात कितना है? तो आठ सौ चौरासी है। ये भी आपको याद रखना है। राज्य की साक्षरता दोस्तों अठहत्तर दशमलव आठ दो प्रतिशत, ये आपको याद रखना है। साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का स्थान कौन सा है? दोस्तों ये है सत्रहवां, सत्रहवां स्थान है। दोस्तों वन लाइनर में ही हम देख रहे हैं, सीधे प्रश्न और सीधे उत्तर। रिवीजन दोस्तों आपका काफी अच्छा इसमें हो रहा होगा। राज्य में पुरुष साक्षरता कितनी है? दोस्तों ये सतासी दशमलव चार प्रतिशत है। महिला साक्षरता सत्तर प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, पुरुष साक्षरता की दृष्टि से राज्य का देश में तेरहवां स्थान है। पुरुष साक्षरता की दृष्टि से राज्य का देश में दोस्तों तेरहवां स्थान है और महिला साक्षरता की दृष्टि से सत्रहवां स्थान है। और ये आपको बिल्कुल दोस्तों याद रखना है। वैसे कुल मिलाकर तो बीसवां स्थान है। अगला प्रश्न है, राज्य की ग्रामीण साक्षरता कितनी है दोस्तों? छिहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है उत्तराखंड की ग्रामीण साक्षरता। नगरीय साक्षरता दोस्तों जो है वह है चौरासी दशमलव चार पाँच प्रतिशत, लगभग लगभग चौरासी याद रखिए और छिहत्तर याद रखिए। राज्य की उनसत्तर दशमलव सात सात प्रतिशत आबादी जो है ग्रामीण है, बाकी जो बचे वो दोस्तों क्या हो जाएगा फिर, वो हो जाएगा शहरी, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, नगरीकरण की दृष्टि से राज्य का देश में स्थान कौन सा है? बीसवां है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। नगरीकरण की दृष्टि से उत्तराखंड का बीसवां स्थान है। राज्य की कुल जनसंख्या का अठारह दशमलव आठ प्रतिशत अनुसूचित जनजाति यानी कि दोस्तों एससी और दो दशमलव नौ प्रतिशत एसटी है। ये आपको याद रखना दोस्तों, परीक्षा वाणी में भी ये प्रश्न मिल जाएंगे, बाकी रिवीजन आपको यहाँ पर करना है। अगला प्रश्न है, राज्य की पैंसठ जातियों को अनुसूचित जनजाति घोषित किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। अगला प्रश्न है, राज्य में एसटी को दोस्तों जो आरक्षण मिलता है वो चार प्रतिशत मिलता है, एससी को दोस्तों उन्नीस प्रतिशत मिलता है, ओबीसी को जो मिलता है दोस्तों चौदह प्रतिशत मिलता है। अगला प्रश्न है, राज्य में केवल छह जिलों तक रेल लाइनों का विस्तार है। अभी दोस्तों बाकी कर्णप्रयाग और जनपद में दोस्तों रुद्रप्रयाग लगभग लगभग फिर अभी फिलहाल छह है, इतना याद रखिए। बाकी जब ये पूरा दोस्तों बनकर तैयार हो जाएगा तो फिर अलग से हम देखेंगे उसे। तो छह जिलों में है फिलहाल सबसे ज़्यादा दोस्तों जो रेलवे ट्रैक है पौड़ी हरिद्वार में है और सबसे कम दोस्तों पौड़ी में है। हरिद्वार, पौड़ी, देहरादून, उधम सिंह नगर व चंपावत, ये आपको याद रखना है। राज्य में दोस्तों कुल मिलाकर छोटे बड़े कितने रेलवे स्टेशन हैं? तो इकतालीस हैं, पांच हवाई अड्डे हैं, ये भी दोस्तों आपको बिल्कुल याद रखना है। हवाई अड्डे कितने हैं? पांच हैं। पिथौरागढ़ वाला हो गया एक, पिथौरागढ़ में है, पंतनगर हो गया, देहरादून में है, उत्तरकाशी में है और गौचर में है। अगला प्रश्न है, राज्य में सर्वाधिक जल संग्रहित बांध है दोस्तों कोठार बांध है, कोठार लिखा है, कोठार बांध दोस्तों कोसी नदी पर है, अल्मोड़ा में है। सर्वाधिक जल संग्रहित बांध, लेकिन जल तो इसमें परसों ही कुछ दिन पहले ही सूर्य मंदिर देखने गया था, तो मतलब यहीं पर है, तो उसी के पास है तो, लेकिन उतना जल संग्रहित तो लगा नहीं। खैर जो भी है प्रश्न याद रखिए। बृहद हिमालय क्षेत्र, मतलब दूर से देखा मैंने, बहुत दूर से, कि सूर्य मंदिर से देखा इस बात को, जो कोठार बांध है कोसी वाला। बृहद हिमालयी क्षेत्र राज्य के छह जिलों में फैला है। राज्य की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी है, जिसकी ऊंचाई दोस्तों अठहत्तर सत्रह मीटर है। आंख बंद करके याद रखिए इसे, कोई दिक्कत नहीं है। कामेट पर्वत की ऊंचाई दोस्तों कई बार आता है एग्जाम में, दूसरी ऊंची चोटी कौन सी है? कामेट है, सत्तर छप्पन मीटर है। पंचाचूली की आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जो अभ्यर्थी वीडियो को देख रहे हैं, पंचाचूली पर्वत की ऊंचाई कितनी है और कहाँ स्थित है पंचाचूली पर्वत, ये आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में। कश्मीर में बुग्याल को मर्ग व हिमाचल में दोस्तों थच कहा जाता है, ये भी याद रखिए। शिवालिक क्षेत्र को बाहा हिमालय या हिमालय का पाद भी कहा जाता है। किस हिमालय को बाहा हिमालय या हिमालय का पाद भी कहा जाता है दोस्तों? ये हो जाएगा हमारा शिवालिक। शिवालिक क्षेत्र राज्य के सात जिलों में फैला है।
शिवालिक क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है। ये दोस्तों यूकेपीएससी ने पूछा था, हल्के में नहीं लेना है। अभी आपको लग रहा होगा सीधे सीधे यहाँ पर लिखा हुआ है कि शिवालिक क्षेत्र में राज्य की सर्वाधिक वर्षा होती है। यही दोस्तों प्रश्न पूछा गया था, यूकेपीएससी ने पूछा था नायब तहसीलदार में पिछले बार वाले में। तो किस हिमालय में सर्वाधिक वर्षा, कौन सा हिमालय सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो शिवालिक हिमालय, बाह्य हिमालय दोस्तों अलग अलग ऑप्शन रहेंगे, अलग अलग रहेंगे, तो याद रखिएगा शिवालिक क्षेत्र में। महान हिमालय, वृद्ध हिमालय, अलग अलग दोस्तों ऑप्शन रहेंगे वहां पर। सबसे बड़ा दून दोस्तों देहरादून है, दून देहरा है, जिसकी लंबाई पिछहत्तर किलोमीटर और चौड़ाई बत्तीस किलोमीटर है। पतली और कोटादून दोस्तों महत्वपूर्ण है, पतली और कोटादून स्थित है दोस्तों नैनीताल में है, कार्बेट में, पतली और कोटादून। अगला प्रश्न है, खनिज की दृष्टि से कौन सा क्षेत्र उत्तराखंड का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र है? दोस्तों ये हो जाएगा शिवालिक क्षेत्र, खनिज की दृष्टि से। ये भी दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बनेगा, रिवीजन हो रहा है होगा आप सभी का। अगला प्रश्न है, तो लाइक नहीं किया दोस्तों लाइक जरूर से कर दीजिए। आज हम ऑनलाइन ही देख रहे हैं, बाकी कल से दोस्तों ऑप्शन वाले रहेंगे, ये होली की वजह से हो रहा है सब। बाकी ये भी अच्छा है दोस्तों, सब कुछ आपको बता रहा हूँ, बाकी आपका रिवीजन हो ही जा रहा है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी इसकी। तराई व भाबर क्षेत्र में उपोष्ण जलवायु पाई जाती है। तो तराई व भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु मिलती है? अल्पाइन, उपोष्ण, ऐसी दोस्तों ऑप्शन बनते हैं। ज़्यादा फिर आपको लगता है कि टफ पेपर आ गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तीन हज़ार मीटर से अधिक ऊंचाई पर अल्पाइन जलवायु मिलती है। तो किस ऊंचाई पर, कितने ऊंचाई पर दोस्तों अल्पाइन जलवायु उत्तराखंड में पाई जाती है दोस्तों? तीन हज़ार मीटर, याद रखिएगा। राज्य में सर्वाधिक प्राकृतिक आपदा का असर भूकंप से पड़ता है, ठीक हो गया। भूस्खलन भी बहुत होते हैं दोस्तों, भूस्खलन, मालपा भूस्खलन, नैनीताल भूस्खलन। नैनीताल भूस्खलन दोस्तों 18 सितंबर 1880 को जो भूस्खलन हुआ था, जिंदा दोस्तों उसमें एक सौ इक्यावन लोग दफन हो गए थे, 18 सितंबर 1880 वाला। कई बार ये पूरी डेट आ चुकी एग्जाम में, ये भी महत्वपूर्ण है। मालपा भूस्खलन, बाकी और भी कई तमाम भूस्खलन। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सॉरी आपदा प्रबंधन के लिए उत्तराखंड को 25 सेक्टरों में बांटा गया है। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए राज्य ने ऑस्ट्रेलिया मॉडल को अपनाया। स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर और तमाम दोस्तों ऑप्शन रहेंगे वहां पर, तो याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया मॉडल को हमने प्राप्त प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए अपनाया। अगला प्रश्न है, राज्य में एसडीआरएफ का गठन 12 जुलाई 2013 को किया गया। पर लेकिन दोस्तों एसडीआरएफ का गठन, एसडीआरएफ ने दोस्तों 2021 में अपना दोस्तों जो मतलब जितनी स्थापना दिवस मनाते हैं तो वो दोस्तों मनाया था, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट आप सर्च करेंगे तो 9 अक्टूबर 2013 आपको दिखाई देगा। तो ऑप्शन के हिसाब से जाएगा, पर ज़्यादातर दोस्तों अब ये अपना खुद ही अपना स्थापना दिवस 9 अक्टूबर को मना रहे हैं। बाकी बुकों में कहीं पर 21 जुलाई लिखा मिल रहा है, कहीं पर 12 जुलाई लिखा मिल रहा है। तो बाकी दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है कि 9 अक्टूबर ही, क्योंकि इन्होंने खुद ही अपना इस बार 2021 में मनाया था 9 अक्टूबर को स्थापना दिवस, तो आपको भी वही करना है, फिर आयोग भी वही देगा।
फिर क्वेश्चन दोस्तों अगर सभी ऑप्शन रहते हैं तो फिर डिलीट होने के भी चांस रहते हैं, फिर बारह जुलाई भी रहता है, फिर इक्कीस जुलाई भी रहता है, तो फिर अभ्यर्थी तो वहाँ पर बच्चा कंफ्यूज हो ही जाएगा। अगला प्रश्न है, राज्य का आकार लगभग आयताकार है, इस तरह का आयताकार, ये ज़्यादा ही कुछ गलत बन गया। अगला है राज्य का अक्षांशीय विस्तार। वैसे दोस्तों यहाँ पर पढ़ने में तो आसान लग रहा है, अगर इसी का मैं अगले वीडियो में ऑप्शन लेके आ जाऊँ तो दोस्तों बहुत से अभ्यर्थी सही नहीं कर पाएंगे। तो राज्य का अक्षांशीय विस्तार दोस्तों दो डिग्री चौवालीस से चौवालीस है और देशांतरी विस्तार तीन डिग्री अट्ठाईस, ये आपको याद रखना है। उत्तराखंड राज्य की पूर्व से पश्चिम, पूर्व दोस्तों पिथौरागढ़ से लेकर पश्चिम देहरादून तक लंबाई तीन सौ अट्ठावन, उत्तर से दक्षिण तक, उत्तर में दोस्तों उत्तरकाशी, दक्षिण में उधम सिंह नगर तीन सौ बीस किलोमीटर है। अगला प्रश्न दोस्तों, ये प्रश्न भी वीडियो में पूछा जा चुका है पहले, राज्य के कुल भूभाग का छियासी दशमलव सात प्रतिशत भाग दोस्तों पहाड़ी है। राज्य के कुल भूभाग का छियासी दशमलव जीरो सात प्रतिशत भाग पहाड़ी है और तेरह दशमलव तिरानबे प्रतिशत भाग दोस्तों नौ तीन प्रतिशत भाग मैदानी है। अगला प्रश्न है राज्य में दोस्तों ये याद रख लीजिएगा, पीडीएफ मिल जाएगा, आप लिख लीजिएगा, बाकी पहले से याद अच्छी बात है। राज्य में मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा बृहत हिमालय मुख्य केंद्र, शायद इसको दोस्तों एमसीटी बोलते हैं। राज्य में मुख्य केंद्रीय भ्रंश रेखा बृहद व मध्य हिमालय या लघु हिमालय के बीच होकर जाती है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। राज्य की राजकीय भाषा हिंदी है, पहली हमारी। दूसरी भाषा दोस्तों कौन सी है? जनवरी 2010 से संस्कृत है, ये भी आपको याद रखना है। हिमाचल की भी दोस्तों दूसरी क्या है? संस्कृत है, ये भी दोस्तों एग्जाम बन सकता है क्योंकि पड़ोसी राज्य है। राज्य की वर्तमान जनसंख्या सौ छियासी दो सौ बयानबे, ये भी दोस्तों पूरा एग्जाम में पूछा गया था, सौ छियासी दो सौ बयानबे। अब याद कर लीजिए फोन नंबर की तरह, और बाकी नए आंकड़े आएंगे उसे भी हम देखेंगे। राज्य की जनसंख्या देश के कुल जनसंख्या का जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत है। अगला है राज्य की कुल जनसंख्या में लगभग पचास तिरानबे प्रतिशत और पुरुष हैं दोस्तों लगभग इक्यावन लाख के आसपास पुरुष हैं और उनचास लाख के आसपास महिला हैं। उत्तराखंड राज्य में पिचानबे ब्लॉक हैं। अब कई अभ्यर्थियों को ये पता नहीं होता कि ब्लॉक कितने हैं, तहसील कितनी है। अब दोस्तों ये लगभग लगभग आपको पता होना चाहिए। बाकी तेरह जनपदों में आप दोस्तों कहीं ना कहीं आप पुलिस में भर्ती हो जाएंगे, एसआई बन जाएंगे, कांस्टेबल बन जाएंगे, पटवारी बन जाएंगे, या वीडियो में माना आप में से किसी का सिलेक्शन हो गया, इनमें हो गया, कहीं ना कहीं दोस्तों इन्हीं ब्लॉक, वही ब्लॉक भी होता है, तहसील भी, फिर कहीं ना कहीं आपको कहीं भी आपको सब कुछ पूरी पता होनी चाहिए। जैसे आप यहाँ से हैं, उत्तरकाशी की भी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, पढ़ी होनी चाहिए। अगला प्रश्न है सर्वाधिक, बाकी तैयारी करने के दौरान दोस्तों लगभग सब चीज़ें पता हो ही जाती हैं। सर्वाधिक विकास खंड वाला जो दोस्तों पौड़ी है, पंद्रह विकास खंड है। अगला प्रश्न है उत्तराखंड में नगर निगम कितने हैं? तो नगर निगम दोस्तों आठ ही हैं, फिलहाल नौ हो गए थे दोस्तों, नौ अब आपको नहीं करना है, वो हट गया वाला श्रीनगर को बनाया था, तो फिलहाल आठ ही आपको याद रखने हैं। देहरादून, हरिद्वार, रुड़की, ऋषिकेश, रुद्रपुर, काशीपुर, हल्द्वानी, कोटद्वार।
अगला प्रश्न है, अगर इनमें से आ गया कि इनमें से कौन सा नगर निगम नहीं है, फिर अभ्यर्थी फंस सकते हैं। बाकी स्थापना कब हुई थी अगली वीडियो में देखेंगे। राज्य का सबसे पुराना नगर निगम देहरादून है, ये आपको याद रखना है। हल्द्वानी और हरिद्वार निगम नगर निगम दोस्तों कब बने? 2011 में बने। राज्य में दो नए नगर निगम दोस्तों एक साथ बनाए गए थे, ऋषिकेश और कोटद्वार को। ऋषिकेश देहरादून, कोटद्वार पौड़ी को। बाकी पौड़ी का दोस्तों श्रीनगर भी आज नहीं तो कल दोस्तों आने वाले समय में कभी ना कभी जरूर बनेगा, नंबर है। नगर निगमों के प्रमुख को दोस्तों मेयर को दोस्तों जो मेयर थे उनको महापौर कहा जाने लगा, 2016 या 17 के बाद से कहा जाने लगा था। अगला प्रश्न है, राज्य में वन पंचायतों का गठन कब हुआ? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, कुमाऊं में वन पंचायतों का गठन कब हुआ, राज्य में वन पंचायतों का गठन कब हुआ, ये प्रश्न दोस्तों बनता है अगर, तो 1931 आपको याद रखना है। उत्तराखंड राज्य में विधानसभा सीटें दोस्तों सत्तर है, सत्तर याद रखिए, एंग्लो इंडियन हटा दिया गया है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में लोकसभा की पांच सीटें हैं, टिहरी, पौड़ी दो ये होगी, हरिद्वार हो गया, नैनीताल और अल्मोड़ा। लोकसभा की दृष्टि मतलब कि दोस्तों अगर लोकसभा की कौन सी सीट दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी है, क्षेत्रफल दोस्तों पौड़ी, जनसंख्या की दृष्टि से जहां वोट तो हरिद्वार। अगला प्रश्न है, अल्मोड़ा सीट अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है, बिल्कुल दोस्तों एक सीट जो है एससी के लिए आरक्षित है अल्मोड़ा वाली, कई बार प्रश्न बनता है। तीन सीटें दोस्तों उत्तराखंड में राज्यसभा के लिए हैं, विधानसभा की सत्तर हैं। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड उच्च न्यायालय का गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ था, देश के बीसवें न्यायालय के रूप में। उत्तराखंड उच्च न्यायालय दोस्तों नैनीताल में है। उच्च न्यायालय का भवन का निर्माण दोस्तों सर सेंटोनी मैकडोनाल्ड ने कराया था। भाई दोस्तों वन लाइन रूप में इसे लिखते रहिएगा। राज्य उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश अशोक अभयंकर देसाई, ए ए देसाई थे, ये भी आपको याद रखना है। अप्रैल 2001 में 45 फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया। कब दोस्तों 45 फास्ट, फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया? तो अप्रैल 2001 में। कई बार दोस्तों एग्जाम बनता है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में उत्तराखंड उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों की संख्या दोस्तों कितनी है? नौ है। दो दोस्तों अस्थायी न्यायाधीश, दो अतिरिक्त न्यायाधीश हैं, तो ग्यारह हैं। एक दो दिन पहले दोस्तों आपने देखा होगा कि जो प्रश्न आया था कि कितने न्यायाधीश हैं, तो ग्यारह उसमें ऑप्शन मैंने आपको सही बताया था, क्योंकि और ऑप्शन थे नहीं तो ग्यारह आपको करना है। अगला प्रश्न है, राज्य में दो मैदानी जिले कौन कौन से? भली बात ही आपको बताया, हरिद्वार और उधम सिंह नगर दोस्तों ऐसे जिले हैं जो मैदानी हैं। और मैदानी है तो दोस्तों यहाँ घट नहीं है, जैसे चमोली में बहुत ज़्यादा घट है। अब तो खैर उतने फिर भी गाँव में फिर भी लगभग लगभग अभी भी जो मतलब कि गेहूँ होता है, जो भी मडुआ वगैरह जो भी होता है, ये सब पीसने के लिए जाते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य में कुल तहसीलें कितने दोस्तों? एक सौ दस हैं। सर्वाधिक तहसील दोस्तों कहाँ है? तो ये पिथौरागढ़ में, पिथौरागढ़ में तेरह तहसील है दोस्तों पिथौरागढ़ में। पटवारी अगर आप बन जाएंगे तो इन्हीं तहसीलों में, बाकी वहीं तहसील में ही, तहसील के भीतर ही दोस्तों कोई ना कोई थाना चौकी ये सब होता है, तो वहाँ भी आपकी ड्यूटी लगेगी। उत्तराखंड विधानसभा का प्रथम सत्र 9 जनवरी 2001 से शुरू हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। उत्तराखंड विधानसभा का प्रथम सत्र दोस्तों 9 जनवरी 2001 से शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है, राज्य का प्रथम विधानसभा चुनाव 14 फरवरी 2002 को हुआ था। इस बार भी दोस्तों 14 फरवरी 2002 की जगह दोस्तों यहाँ पर फिर दो जोड़ दीजिए, दो के बगल में फिर यहाँ पर 2022, इस बार भी इतने कोई हुआ है। बाकी दोस्तों कितना क्या क्या आंकड़ा रहा, ये रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों। बाकी ये सब उसके बाद रिजल्ट अभी तो खैर कौन मुख्यमंत्री बनेंगे सब पूरी वीडियो दोस्तों एक नई इस पर ही लेके आऊँगा मंत्रिमंडल के बारे में। अभी समय है अप्रैल तक दोस्तों करते हैं उसके लिए, तब तक क्योंकि सब कुछ हो जाएगा, मुख्यमंत्री शपथ कौन कौन क्या क्या बन रहा है, तो वहाँ से भी प्रश्न बनेगा, तो वो सब हम अलग से देखेंगे। अगला प्रश्न है, मार्च 2008 में पंचायती राज विधेयक में संशोधन करके पंचायतों में महिला आरक्षण 33% से बढ़ाकर 50% कर दिया गया। पंचायतों में महिला आरक्षण 33% से बढ़ाकर 50% कर दिया गया। और 2008 में दोस्तों संशोधन विधेयक के समय मुख्यमंत्री कौन थे दोस्तों? ये थे भुवन चंद्र खंडूरी। अगला प्रश्न है, राज्य में पंचायतों की त्रिस्तरीय व्यवस्था दोस्तों लागू है, ये आप सभी को पता है। अगला प्रश्न है, जिला पंचायत शीर्ष निकाय है, जिले पर होती है, जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत, फिर ग्राम पंचायत, जिसका मुख्य जिला पंचायत शीर्ष निकाय है, जिसका सचिव मुख्य विकास अधिकारी या मुख्य पंचायती राज अधिकारी होता है। अगला प्रश्न है, पंचायती राज का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? अब दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि आप 21 के हो गए हैं और आपको प्रधान बनना है गांव में या जो बीडीसी क्षेत्र पंचायत सदस्य चुनाव लड़ना है, तो 21 साल के बाद दोस्तों आप लड़ सकते हैं। फिर आपने सोचा कि आपकी उम्र 25 हो गई है, फिर आपने मन बनाया कि चलो ब्लॉक प्रमुख का लड़ते हैं, विधायक बनते हैं, तो 25 वर्ष आपको इसमें होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, राज्य में पंचायती राज में दोस्तों 29 विषय हैं, पहला प्रश्न याद रखिए। और उत्तराखंड में दोस्तों 29 में से 14 विषय ये 2001 में ही लागू कर दिए थे। अगला प्रश्न है, राज्य उत्तराखंड राज्य के इकसठ प्रतिशत भाग में राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू की गई दोस्तों, पटवारी राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू की गई है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में राजस्व पुलिस व्यवस्था कब से लागू है? तो अठारह सौ चौहत्तर से, हेनरी रैमजे उस समय थे, ये आपको याद रखना है। राज्य में कुल पुलिस स्टेशन दोस्तों कितने हैं? तो एक सौ तिरपन है। और पटवारी चौकी देख दोस्तों कितनी है? बारह सौ पच्चीस पटवारी चौकी है।
पुलिस स्टेशन दोस्तों, स्टेशन बड़े होते हैं, बाकी चौकियाँ पुलिस की भी ज़्यादा ही होंगी। अगला है मार्च 2015 को राज्य का पहला साइबर थाना देहरादून में बना, 2015 में ही बना गया था। बाकी दोस्तों दूसरा जो थाना बना है साइबर थाना, वो बना दोस्तों रुद्रपुर में, रुद्रपुर में बना है, पहला देहरादून, दूसरा रुद्रपुर। अगला प्रश्न है ब्रिटिश काल में कुमाऊं क्षेत्र में 19 परगने और 125 पट्टियां थी, इन्हें दोस्तों याद रखिएगा। कुमाऊं क्षेत्र में ज़्यादा था दोस्तों, कुमाऊं में 19 परगने 125, 19 125, 19 परगने, परगने दोस्तों बड़े होंगे तो वो कम होंगे, पट्टियां छोटी होंगी दोस्तों वो ज़्यादा होंगी। तो 19 परगने वो 125 पट्टियां कुमाऊं में थी। और ब्रिटिश काल में दोस्तों गढ़वाल क्षेत्र में 11 परगने वो छियासी पट्टियां थी, 11 परगने वो छियासी पट्टियां थी दोस्तों गढ़वाल क्षेत्र में। तो दोस्तों ये थी आज के, आज की महत्वपूर्ण जानकारी, आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपके कोई मित्र पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। बाकी दोस्तों आप पढ़ते रहिए और सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों, वो खुशी अलग होगी। बाकी इतने पोस्ट हैं दोस्तों, लगभग 2200 या कितने पद दोस्तों, लगभग बंदी रक्षक मिलाकर सभी दोस्तों एसआई सभी पुलिस विभाग के लगभग इतने पद हैं। तो बहुत बड़े पद हैं दोस्तों, ज़्यादा पद हैं और इतने जल्दी दोस्तों ये मौका फिर आपको नहीं मिलेगा। फिर भर्ती आस इंतजार करते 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 7 साल तो इसी बार हो गए। तो तैयारी करते दोस्तों सिलेक्शन आपका जरूर होगा।